अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा पिंपल्स हैं और उनकी वजह से आपकी स्किन पर ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स और बहुत सारे दाग धब्बे हो गए हैं, तो अब आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैं एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जिससे आपकी ये प्रॉब्लम चुटकियों में दूर हो जाएगी। तो इस रेमेडी के लिए आपको लेना है आलू। आलू को अच्छे से धोना है और फिर इसे आपको छीलना है। आलू में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये हमारी स्किन से पिंपल्स को दूर करता है। ये एंटी पिंपल क्लिनजर की तरह काम करता है, दाग धब्बों को दूर करता है, हमारी स्किन को ग्लोइंग और हेल्दी बनाता है। अगर आपकी स्किन पर jhuriyan झाइयाँ भी हो रही हैं तो ये उन्हें बहुत ही आसानी से दूर कर देता है। अगर समय से पहले आपकी स्किन पर jhuriyan आ गई हैं तो आप आलू का रस अप्लाई कीजिए, इससे आपकी स्किन का लटकना रुकेगा, स्किन टाइट हो जाएगी। आलू हमारे रंग को साफ करता है, हमारी स्किन पर जो भी गंदगी धूल मिट्टी जमी होती है उसे दूर करके हमारे पोर्स को क्लीन करता है और कलर को fair बना देता है। आलू को छीलने के बाद आपको इसे घिस लेना है। बेसिकली हमें यहाँ इस रेमेडी के लिए आलू का रस चाहिए, तो आप चाहे घिस के निकालिए चाहे आलू को ग्राइंड करके रस निकालिए, तो जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे निकालिए। मैंने आधा आलू घिस लिया है और अब हम इसका रस निकालने के लिए एक छलनी लेंगे और छलनी के नीचे मैंने एक बाउल लगाया है और ये जो घिसा हुआ आलू है ना हम छलनी में डाल देंगे और चम्मच से दबाकर हम इसका रस निकाल लेंगे। टीनेजर्स की स्किन पर पिंपल्स बहुत ज़्यादा होते हैं और वो इनसे छुटकारा पाने के लिए महंगे महंगे ब्यूटी प्रोडक्ट्स खरीदते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा केमिकल्स होते हैं जो उनकी स्किन को फ़ायदा तो कम पहुंचाते हैं, नुकसान ज़्यादा पहुंचाते हैं। अब आपको महंगे महंगे केमिकल वाले प्रोडक्ट्स खरीदने की ज़रूरत नहीं है, घर पर ही आप ये रेमेडी बनाकर तैयार कीजिए जो एकदम नेचुरल है। इससे आपको साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होंगे और बल्कि आपकी स्किन से सारे पिंपल्स, दाग धब्बे, ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स को रिमूव कर देगी। अब यहाँ पर ये हमने आलू का रस निकाल लिया है जो कि लगभग एक से डेढ़ चम्मच के करीब है। आलू का रस अगर आप रेगुलरली अपनी स्किन पर यूज़ करेंगे ना तो आपकी स्किन पर जो भी दाग धब्बे, jhuriyan, झाइयाँ हैं सब रिमूव हो जाएंगी और आपकी स्किन बहुत ही ग्लोइंग और हेल्दी हो जाएगी। अब हमें सेकंड इंग्रेडिएंट चाहिए टमाटर। तो यहाँ पर मैंने आधा टमाटर लिया और इस तरह इसमें मैं कट के निशान लगा रही हूँ अंदर, जिससे ईजिली इसका रस निकल आएगा। तो इसमें हम एक चम्मच के करीब टमाटर का रस ऐड करेंगे। आप चाहें तो टमाटर को भी घिस कर तब उसका रस निकाल सकते हैं, तो जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे इसका रस निकाल कर तैयार कीजिए। टमाटर में ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो हमारी स्किन से दाग धब्बों को, पिंपल्स को रिमूव करता है। इसमें पाए जाने वाला लाइकोपिन anti aging की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। अब हमें इसमें ऐड करना है आधा चम्मच शहद। शहद के बारे में तो सभी जानते हैं कि शहद हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है और हमारी स्किन के लिए भी। शहद लगाने से स्किन पर बहुत ही अच्छी शाइन आती है, हमारी स्किन को ये अच्छी तरह मॉइस्चराइज करता है और हमारी स्किन पर जो भी दाग धब्बे होते हैं उन्हें इजीली रिमूव कर देता है। तो अगर पिंपल्स की वजह से आपकी स्किन पर बहुत दाग धब्बे हो गए तो शहद आपके लिए बहुत ही अच्छा है। अब तीनों ही चीज़ों को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और ये हमारी बहुत ही यूज़फुल एकदम मैजिकल रेमेडी हो गई है तैयार। यहाँ एक बात और बता दूं फ्रेंड्स, आपको इसे जब भी लगाना है तब ताज़ा ही बनाना है।
इसे आपको अपनी स्किन पर सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए लगाना है। पाँच से छः मिनट तक मसाज करनी है। उसके बाद 20 मिनट के लिए इसे चेहरे पर ऐसे ही छोड़ दें और 20 मिनट बाद नॉर्मल वाटर से धोकर साफ करें। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपकी स्किन से पिंपल्स, दाग धब्बे, ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स, jhuriyan, झाइयाँ सब दूर हो जाएंगे। आपका कलर fair हो जाएगा। अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। इसे आपको वीक में कम से कम दो से तीन बार लगाना है। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।